द दस्तक 24। हम लोग आज यहाँ पर पहुँचे हैं मड़ियाहूं कोतवाली क्षेत्र के भुलईपुर निवासी जिलाजीत प्रजापति की सोलह वर्षीय पुत्री जो तेईस तारीख को रात में वह गायब हो गई और संदिग्ध परिस्थिति में 200 मीटर दूर रेलवे ट्रैक पर उनकी लाशें मिली। तो आज हम उनके घर पर आ चुके हैं। हम उनके परिवार से, उनके सभी गार्जियन से यह जानकारी हम लेना चाहेंगे दो शब्द के लिए। तो सर जी अपना नाम बताइए।
जिला प्रजापति।
तो ये जो घटना घटी वह आपकी क्या थी?
हम्म। लड़की।
कितने वर्ष की थी?
सोलह साल।
कितने में पढ़ रही थी?
कक्षा नौ।
यह जानकारी तेईस तारीख को रात में हुई, तो क्या रात में आपको यह जानकारी मिल गई थी कि वह गायब हैं या
हाँ।
जानकारी मिल गई थी?
हाँ, जब उठे तो उसको मैं अपने अगल बगल सब ढूंढा, रात को एक बजे दो बजे तक
तो फिर आपने क्या किया? तो नहीं मिली वो।
नहीं मिली।
तो फिर आप लोग क्या किए?
तो हम लोग आए, फिर घर पे बैठे थे, चार बजे तक मेरी आँख लग गई तो मेरे चाचा आए बुलाए, तो मैं उठा तो चाय पीने गया, तो मैं निपटान लगा, तो मैं गया पुलिया निपटान करे तो वहाँ आदमी सब जुटे थे। तो मेरे चाचा ऐसे रास्ता धर के गए तो देखेंगे, हम चाचा पूछे क्या है चाचा क्या हुआ, तो बोले यार तुम्हारी लड़की जैसी है, देख तो चीन। तो देखिए मैं देखा तो मेरी लड़की थी।
तो क्या लगता है आपको, मतलब आपकी जो पुत्री हैं उनकी मतलब साजिशन हत्या की गई है या वह आत्महत्या है?
उसको उठा के यहाँ से ले गए, उसका मर्डर करके फेंक दी है ले क्रॉसिंग में।
तो वह कैसे लोग हैं, क्या ये आपको जानकारी है वह कौन से लोग हो सकते हैं?
अभी हमको नहीं मालूम है कौन है कौन नहीं है।
ये जानकारी नहीं है। तो क्या हुआ, आप रिपोर्ट दर्ज करवाए हैं या नहीं?
हाँ, थाना में गए हैं, दरोगा साहब बोले हैं परसों रिपोर्ट आएगा, उसका कार्रवाई चालू हो जाएगा।
पोस्टमार्टम के लिए गई है लाश?
हाँ, लाश पोस्टमार्टम तो गई ही है।
रिपोर्ट आएगी तीन दिन बाद।
हाँ, तीन दिन बाद आएगा।
चलिए, तो रिपोर्ट आने के बाद दरोगा साहब ने कार्रवाई करने की
कार्रवाई वाले करने के लिए बोल दिए।
ठीक है, धन्यवाद। आज हम इस भुलईपुर ग्राम सभा में उपस्थित हूँ, जो है घटना घटी जिलाजीत प्रजापति की सोलह वर्ष पुत्री की। तो आज इनके घर पे आना जाना लगा है लोगों का। यहाँ पे काफ़ी जो है मूल निवासी संघ के कार्यकर्ता उपस्थित।
फैल गई है।
इस घटना को देखते हुए जैसा कि प्रजापति परिवार ये कह रहे हैं कि थाना अध्यक्ष महोदय ने दो तीन दिन के लिए जो रिपोर्ट आएगी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने पर हम अवगत करेंगे, हम आपके साथ हैं। तो हम लोग भी हमारा संगठन जनपद के स्तर से, प्रदेश स्तर से मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूँ कि ये दो चार छः दिन में इसकी घटना की रिपोर्ट नहीं मिलेगी तो हम जिला प्रशासन, पुलिस अधीक्षक से संपर्क करके ज्ञापन देंगे। अगर नहीं इस पर भी ध्यान दिया सरकार ने या हमारे जिला के प्रतिनिधि लोग या प्रशासनिक अधिकारी लोग, तो हम लोग धरना प्रदर्शन करने के लिए मजबूर हो जाएंगे जब तक कि इसके जितने इसमें द्रोही हैं, जो उन्होंने घटना किया है, उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए।
जी जी।
धन्यवाद।
तो आइए हम आगे मूलनिवासी कार्यकर्ता साथी से पूछते हैं।
जी नमस्कार सभी को। जैसा कि अभी साथियों ने बताया कि बहुत ही निंदनीय घटना है, हम लोगों को सोशल मीडिया से पता चला और आज हम लोग जो है पीड़ित के घर पे आए हुए हैं और उनके पिताजी से बात हुई और ये घटना सुन के हम सभी बहुत ही दुखी हैं और इस घटना की जितनी जानकारी मिल पाई है, रिपोर्ट दर्ज हो गई, पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी नहीं आई है, लेकिन हमारा संघ जो है इस बच्ची के न्याय दिलाने के लिए हमेशा खड़ा रहेगा और इस परिवार के साथ हर परिस्थिति में खड़ा रहेगा। पूरा जिला जौनपुर की पूरी टीम खड़ी रहेगी। हम लोग अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतज़ार कर रहे हैं और उसके बाद जैसे भी कार्रवाई होगी, जब तक दोषी नहीं पकड़े जाएंगे, ये सिर्फ आपकी बच्ची का सवाल नहीं है, ये ज़िले की, प्रदेश की, देश की हर एक बच्चियों के साथ जो अन्याय बढ़ रहा है इस समय, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। ये हमारे समाज को बहुत ही दूसरे दिशा में ले जा रहा है, जो नहीं होना चाहिए। बहुत ही गलत छवि बन रही है। इसके लिए हमारा संघ जो कुछ भी हो पड़ेगा इस समाज के साथ खड़ा रहेगा। धन्यवाद।
जी, मैं संतोष कुमार मूल निवासी मूल निवासी विद्यार्थी संघ जिला महासचिव। और अगर ये जो बच्ची के साथ जो भी कांड हुआ है, अगर इन दोषियों को अगर कड़ी से कड़ी सज़ा नहीं दी गई तो हम विद्यार्थी संघ के माध्यम से धरना प्रदर्शन करेंगे और दोषियों को फांसी की मांग करेंगे। जो भी होगा ये रिपोर्ट आने के बाद ही क्लियर होगा।